तो ये वीडियो जो है उनके लिए है जो CHS class 6 2024 के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं और हमारे यानी Bhu super classes के जो है से Study Material को लिए हैं। तो आप लोग को जो है इस वीडियो में बताया जाएगा कि आप लोग को जो है किस तरह से हमारे Study Material PDF को जो है आप लोग को अच्छी तरह से पढ़नी है। तो आप लोग जो है सारे पॉइंट को अच्छी तरह से समझिएगा और आप लोग जो है अच्छी तरह से कॉपी में नोट कर लीजिएगा ताकि जो है आप लोग को कोई भी दिक्कत ना हो। और आप लोग जो है बार बार हमारे पास मैसेज भी नहीं कीजिएगा कि किस तरह से क्या करना है। इस वीडियो में जो है सारा चीज़ आप लोग को बताया जाएगा। तो अच्छी तरह से वीडियो देखें, कौन सा सब्जेक्ट किस तरह से पढ़ना, सारा चीज़ बताया जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना देरी किए। तो सबसे पहले बेसिक चीज़ के बारे में बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले जैसे बहुत सारे स्टूडेंट का प्रॉब्लम आता है कि उनके पास जैसे मोबाइल रेगुलर नहीं रहता है और किसी को प्रॉब्लम होता है मोबाइल को देखने में, क्योंकि ये पीडीएफ मटेरियल है। तो आप लोग जहाँ से कोशिश करें कि जो पीडीएफ है उसको प्रिंट आउट करवा लें। अगर सस्ता प्राइस में होता है तो आप प्रिंट आउट करा करके जो है आप लोग अच्छी तरह से उसको तैयारी करें, ठीक है। और उसके बाद जैसे अगर आपको कोई भी इस तरह से डाउट आता है तो आप लोग जो है मेरे व्हाट्सएप पर पूछ सकते हैं। उसके बाद चलिए चलते हैं कि आप लोग जैसे किस तरह से पीडीएफ मटेरियल को पढ़ना है। तो आप लोग को जो है दो पीडीएफ मटेरियल दिया गया है, एक गाइड बुक दिया गया है, एक मॉडल पेपर दिया गया है। तो सबसे पहले देखते हैं गाइड बुक को आप लोगों को किस तरह से पढ़ना है। तो सबसे पहले देखते हैं मैथ सब्जेक्ट। तो मैथ में जो है आप लोग को सबसे पहले क्या करना है, आप लोग जैसे क्लास फाइव का बुक चल रहा होगा आप लोग के स्कूल में, तो आप लोग जो है स्कूल में जाते हैं तो वहाँ पर जो है जो जो चैप्टर आप लोग का जो है बुक में उसे अच्छी तरह से पढ़ना है और उसको जो है अच्छी तरह से प्रैक्टिस करना है। और वो चैप्टर कंप्लीट होने के बाद जो है आपको जो है यहाँ पे जो चैप्टर है पीडीएफ मटेरियल में उसको जो है रिवाइज करना है सीएचएस के लिए और उसको जो है कॉपी बना करके आप लोग को नोट करना है, ठीक है। नोट करके आप लोग जैसे रिवीजन करना है और आप लोग को जैसे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी दिया गया है, आप लोग जैसे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को सॉल्व करना है और यहाँ पे जैसे हाईलाइटेड जो है आप लोग को आंसर भी दिया गया है, सॉल्व करके जैसे आप लोग को आंसर से मैच करना है। ये होगा क्लियर। आप लोग को मैथ में जैसे सही सारे चैप्टर को कर देना है और प्रैक्टिस कर देना है। सबसे पहले जैसे आप लोग क्लास फाइव का जो बुक है उसको अच्छी तरह से करना है। उसके बाद जैसे आधा या एक घंटा आप लोग टाइम निकाल कर आप लोग जैसे इसे करना है मैथ को। तो हो गया ये मैथ। उसके बाद साइंस में जो है आप लोग को इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिया गया है, तो आप लोग को जो है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को अच्छी तरह से रिवाइज करना है और भी जो है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोग को जो है सेंड किया जाएगा। और साथ में जो है आप लोग को जो क्लास फाइव का बुक है साइंस का, उसे जो है आप लोग को अच्छी तरह से पढ़ना है और रिवाइज करना है, क्योंकि ज्यादातर क्वेश्चन जो है उसी से रहेगा और उसको जो है रिवाइज करना है और जो क्वेश्चन दिया गया है पीडीएफ मटेरियल में उसे जो है रिवीजन करना है। बस ये हो गया साइंस का। उसके बाद इंग्लिश है। इंग्लिश में जो है आप लोग को इंग्लिश ग्रामर जो है ग्रामर से ही क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो आप लोग जो है सारा टॉपिक इसमें जो है पीडीएफ मटेरियल में दिया गया है, तो आप लोग जो है अच्छी तरह से रिवीजन करना है, प्रैक्टिस करना है क्वेश्चन को जो दिया गया है। और साथ में जो क्लास फाइव का बुक जो ग्रामर है उससे जो है प्रैक्टिस करना है क्वेश्चन को, सारे चैप्टर्स को। अगर पीडीएफ में जो है वो चैप्टर नहीं है और आप लोग को जो है क्लास फाइव के बुक में है तो आपको जो है उसको भी प्रैक्टिस कर लेना है, मतलब पूरे अच्छी तरह से तैयारी कर लेना है। हो गया इंग्लिश का। उसके बाद हो गया हिंदी। हिंदी में जो है ग्रामर से आप लोगों को क्वेश्चन पूछ जाएगा, तो ग्रामर का सारा टॉपिक आप लोग को दिया गया है, जो जो चैप्टर से जो है क्वेश्चन पूछ जाता है तो सारी चीज को रिवीजन करना है। उसके बाद जैसे क्लास फाइव का ग्रामर बुक है उसको भी रिवीजन करना है और इसको जो है अच्छी तरह से नोट करना है। ये हो गया आप लोग का हिंदी का, उसके बाद आता है जीके। जीके में जैसे आप लोग को क्वेश्चन दिया गया इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, तो आप लोग जैसे इसे अच्छी तरह से रिवाइज कर लेना है और साथ में जैसे जो जीके बुक आप लोग क्लास फाइव का दिया गया है उसे अच्छी तरह से पढ़ना है। और इसमें जैसे करंट अफेयर से क्वेश्चन पूछा जाता है तो करंट अफेयर क्वेश्चन जैसे आप लोग को एग्जाम से एक मंथ पहले हम आप लोग को सेंड कर देंगे, क्योंकि जैसे लेटेस्ट अपडेट वाला क्वेश्चन पूछता है, इसलिए जैसे उसमें सेंड करेंगे तो उसमें जैसे लेटेस्ट अपडेट वाला जैसे उस समय क्वेश्चन सेंड हो जाएगा। तो ये क्लियर हो गया आप लोग को। तो इसी तरह से जैसे आप लोग गाइड बुक को पढ़ना है, सबसे ज्यादा फोकस आप लोग करना है क्लास फाइव के जो बुक है उसे अच्छी तरह से पढ़ना है। उसके बाद जैसे रिवीजन के लिए आप लोग जैसे पीडीएफ मटेरियल को पढ़ना है। अब जैसे मान लो कि आप लोग को जैसे कोई चैप्टर में दिक्कत हो गया तो आप लोग को जैसे क्या करना है, यूट्यूब पे वो चैप्टर को सर्च करना है और अच्छी तरह से जैसे आप लोग को देखना है उसके बारे में और अच्छी तरह सॉल्यूशन करना है। इससे जैसे आप लोग को कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। इसी तरह से जैसे आप लोग जो जो चैप्टर में दिक्कत होगा ऐसे सारा आप लोग सर्च करके देख लीजिएगा तो आप लोग को जैसे कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा और क्वेश्चन सोल्यूशन भी हो जाएगा। बस इसी तरह से आपको करना है, ठीक है। ये क्लियर हो गया। उसके बाद है आप लोग को मॉडल पेपर दिया गया था, जिस तरह से मतलब आप लोग को जैसे क्वेश्चन पूछा जाता है सीएचएस में। सबसे पहले जैसे आप लोग को मार्केट से ओएमआर सीट लेना है। आप लोग देख सकते हैं कि ओएमआर सीट कैसा रहता है। ओएमआर सीट लेकर के जैसे आप लोग को हर एक संडे को टाइम निकाल निकाल करके एक एक मॉडल पेपर सॉल्व करना है। उसके बाद जैसे मैच करना है आंसर की से, उसके बाद देखना है कि आप लोग जैसे किस सब्जेक्ट में प्रॉब्लम हो रहा है उस सब्जेक्ट के जैसे आप लोग को ज्यादा टाइम देना है और उसमें जैसे आप लोग को अच्छी तरह से क्वेश्चन को प्रैक्टिस करना है। और अगर आप लोग ट्यूशन वगैरह जाते हैं तो उस सब उस टॉपिक को जैसे अच्छी तरह से टीचर से कहा करके जैसे आप लोग अच्छी तरह से प्रैक्टिस कीजिएगा। और ओएमआर सीट को जैसे अच्छी तरह से भरना है, क्योंकि आप लोग जैसे सी एच एस एग्जाम में जैसे ओएमआर सीट में ही क्वेश्चन को करना है, वहाँ ओएमआर सीट ही दिया जाएगा, क्योंकि वहाँ पे गड़बड़ कीजिएगा तो बहुत सारे दिक्कत होते हैं। पिछले बार जैसे स्टूडेंट बहुत सारे गलती किए थे, इधर उधर मतलब सर्कल कर दिए थे, इसलिए जैसे आप लोग को वो गलती नहीं करना है। और आप लोग को जैसे दिसंबर या जनवरी से जैसे आप लोग को रेगुलर वीकली टेस्ट लिया जाएगा तो आप लोग जो है उसके लिए रेडी हो जाएंगे। तब तक लीजिए जैसे आप लोग क्लास फाइव को जैसे बुक अच्छी तरह से पढ़ना है और जिस तरह से हम बताए हैं पीडीएफ मटेरियल को सॉल्व करने के लिए उसी तरह से जैसे आप लोग को सॉल्व करना है। और ऐसे तो कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए, जिस तरह से मतलब आप लोग बताए हैं उस तरह से आप लोग को सिर्फ प्रैक्टिस करना है। तो ये हो गया क्लियर। तो इतना ही चीज जो है आप लोग को अच्छी तरह से दिखना है और आप लोग जो है सारे पॉइंट जो बताए हैं उसे अच्छी तरह से कॉपी में नोट करना है। और आप लोग जैसे सी एच एस के लिए अलग से कॉपी बनाना है और जो नोट दिया गया है पीडीएफ में उसे जो है इंपॉर्टेंट पॉइंट को अच्छी तरह से नोट करना है। पूरा सारा चीज नहीं लिखना है, जो जो इंपॉर्टेंट लगे आप लोग को जैसे लिखना है चैप्टर वाइज, ठीक है। इसी तरह जैसे आप लोग प्रैक्टिस करना है। बाकी आप लोग को जैसे क्लास फाइव का नोट्स होगा उसे अच्छी तरह से पढ़ना है और बुक को भी अच्छी तरह से पढ़ना है। बस इतना कर दीजिएगा आप लोग का जैसे सिलेक्शन पक्का हो जाएगा। तो आप लोग जो है अच्छी तरह से पढ़े और तबाही मचा दे इस बार एग्जाम में। तो इसी के साथ वीडियो को समाप्त करते हैं। तब तक के लिए जैसे आप लोग चैनल पे भी अपडेट रहे ताकि आप लोग को जैसे लेटेस्ट वीडियो चाहे कोई भी अपडेट आता है सी एच एस की तरफ से तो आप लोग को जैसे मिलता रहे।